नमशकार दोस्तों खंडेराव और मलाराव जी के बीच में जो भी नाराजगी है जो भी अनबन है वो वाडे में सभी को पहले से पता थी लेकिन आज तक कभी ये अनबन सभी के सामने नहीं हुई थी और इसी के कारण आज तक कोई भी मलाराव जी के पास जाकर इस अनबन के बारे में बात कर उनके कान नहीं भर पा रहा था लेकिन जब खंडेराव खाना खाने के वक्त सभी के सामने अपने दिल की नाराज़गी बया करता है तब गणो जी जैसे लोगों को मलाराव जी के पास इस अन्बन के बारे में बात करने का और उनके कान भरने का मौका मिल जाता है जिस जश्न की जोर शोर से तैयारी की गई है वो जश्न अब होगा की नहीं इस चिंता में पड़े मलाराव जी अपनी ये चिंता गणो जी के पास व्यक्त करते है और गणो जी मलाराव जी से कहता है बड़े सरकार हमें खंडेराव से ये आशा नहीं थी खंडेराव साथ साल गुरुगुल में रहकर आया है फिर भी उसका बचपना कम नहीं हुआ माफ करना बड़े सरकार पर हम खंडेराव पर आस लगाए बैटे है कि वो उत्तरा दिकारी होंगे लेकिन जो बेटा अपने पिता की भावनाओ को नहीं समझ पाया वो आगे जाकर राज्य की भावनाओ को कैसे समझ पाएगा और इतने में वहाँ अहिल्या आ जाती है अहिल्या को आता दे गुनो जी के चहरे का रंग ही उड़ जाता है गुनो जी की ये कुछ बाते सुनकर अहिल्या को ये तो पता चल जाता है कि गुनो जी खंडे राव के खिलाफ मला राव जी के कान भरने का ही काम कर रहे है और इसलिए अहिल्या गुणोजी को कहती है गुणोजी दाजी अगर आपको दिख रहा है कि एक रिष्टे में दरार पड़ रही है तो उस दरार को भरने के बजाया आप उस दरार को और बढ़ा रहे हो मुझे आपसे ये उमीद नहीं थी दोस्तो अब ये देखना होगा कि इन दोनों के बीच पिता पुतरों के बीच जो भी अन्मन है नाराजगी है वो नाराजगी अन्मन अहिल्या कैसे दूर करती है और खंडेराओ को कैसे मनाती है जश्ण में शामिल होने के लिए और खंडे राओ भी अपनी दिल की सारी कडवाहट मिटा कर इस चश्ट में शामिल होता है कि नहीं यह हमें आज के पिसोड में देखने मिलेगा धन्यवाद